नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में बिहार से एक बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, जैसे कि कोरोना के मामले बिहार में लगातार तेज़ी से बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए सीएम नीतीश कुमार ने आपदा प्रबंधन समूह के साथ बैठक कर बिहार के लिए कई अहम फैसले लिए हैं। जैसे कि बिहार में क्या कुछ खुले रहेंगे, क्या कुछ बंद रहेंगे, इसके लिए एक गाइडलाइन जारी कर दिया गया है, जिसके तहत जो शिक्षण संस्थान है उसको बंद कर दिए गए हैं। जो पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ सरकारी एवं गैर सरकारी जो कार्यालय हैं उसको खोले जाएंगे। और ये जो नियम है छः जनवरी से छः जनवरी 2022 से लेके इक्कीस जनवरी 2022 तक ये नियम लागू होने वाले हैं। साथ ही साथ जो बिहार में सभी दुकानें हैं उसको रात्रि आठ बजे तक ही खोले जाएंगे। इसके संबंध में ये नई नई गाइडलाइंस जारी हो चुकी है। इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे कि आपको पता चल सके कि बिहार में क्या कुछ खुले रहेंगे, क्या कुछ बंद रहेंगे। और जैसे कि आठवीं तक के जो कक्षाएं हैं उसको फ़िलहाल बंद कर दिए गए हैं और जो आंगनवाड़ी केंद्र है उसका क्या होगा, बंद रहेगा या खुला रहेगा, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो आप सभी लोग कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा और ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार सरकार गृह विभाग के तरफ से एक लेटर जारी किया गया है और इस लेटर का दिनांक यहाँ पे देख सकते हैं चार जनवरी 2022 को ये कल ही लेटर जारी किया गया है। सीएम नीतीश कुमार के बैठक के बाद इस लेटर को जारी किया गया है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, कोरोना वायरस जनित महामारी की तीसरी लहर से देश के अनेक राज्यों में कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या में वृद्धि हुई है। दिनांक चार एक दो हज़ार बाईस को राज्य में कोरोना संक्रमण की वर्तमान स्थिति की समीक्षा की गई। समीक्षा के क्रम में पाया गया कि राज्य में भी पिछले कुछ दिनों में कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। अतः वर्तमान स्थिति के परिप्रेक्ष्य में परिस्थितियों पर व्यापक नियंत्रण हेतु दिनांक, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, छः एक दो हज़ार बाईस से लेकर इक्कीस एक दो हज़ार बाईस तक निम्नांकित प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया गया है। तो ये जो प्रतिबंध लगाए गए हैं वो छः एक दो हज़ार बाईस से लेकर इक्कीस एक दो हज़ार बाईस तक प्रतिबंध लगाए गए हैं। यहाँ पर नीचे देखेंगे कौन-कौन चीज़ों पर प्रतिबंध लगाए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है सर, सभी सरकारी कार्यालय एवं गैर सरकारी कार्यालय पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुलेंगे। सरकारी कार्यालयों में आगंतुकों का प्रवेश वर्जित रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दूसरे नंबर में दिया गया है सभी दुकानें एवं प्रतिष्ठान रात्रि आठ बजे तक ही खुल सकेंगे। यानी कि जो दुकानें दस बजे तक खुलती थी वो अब दुकानें रात के आठ बजे तक ही खुलेंगे। यानी कि जो दुकानें हैं इस प्रकार के वो आठ बजे तक ही खोले जाएंगे। दुकानों एवं प्रतिष्ठानों का संचालन निम्नलिखित शर्तों के साथ किया जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं, दुकानों प्रतिष्ठानों में सभी के लिए हमेशा मास्क पहनना अनिवार्य होगा। दुकानों प्रतिष्ठानों के काउंटर पर दुकानदार द्वारा कर्मियों एवं आगंतुकों के उपयोग हेतु सैनिटाइजर की व्यवस्था अनिवार्य रूप से की जाएगी। दो गज की दूरी का अनुपालन भी किया जाएगा। और जैसे कि यहाँ पे जो सबसे बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, जो शिक्षण संस्थान है, जैसे कि जो बच्चों का स्कूल है, उसको यहाँ पे देखिए प्री स्कूल से आठवीं कक्षा तक के लिए विद्यालय एवं कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे। यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा, जैसे कि प्री स्कूल से आठवीं कक्षा तक के लिए विद्यालय एवं कोचिंग संस्थान पूरी तरीके से बंद रहेंगे। जैसे कि आपको मैं बता दूं कि एक से लेके आठवीं तक के जो कक्षाएं हैं उसको छः जनवरी से लेके 21 जनवरी तक बंद कर दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो ऑनलाइन शिक्षण है वो दिया जा सकेगा। नौवीं तथा उच्चतर कक्षाओं से संबंधित विद्यालय, कोचिंग एवं शिक्षण संस्थान 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुल सकेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक से लेकर आठवीं तक के जो कक्षाएं हैं उसको बंद कर दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे आंगनवाड़ी का अभी कोई जिक्र नहीं है। हालांकि आंगनवाड़ी केंद्र को भी बंद किए जा सकते हैं। इसके लिए आपको icds विभाग की तरफ से लेटर जल्द ही प्राप्त हो जाएंगे कि आंगनवाड़ी केंद्रों को भी 6 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक बंद कर दिए जाने के आदेश जल्द ही प्राप्त हो जाएंगे। तो यहाँ पे और भी चीज़ें दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो धार्मिक स्थल हैं उसको बंद किए गए हैं। Cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium, gym, park एवं उद्यान पूरी तरीके से बंद रहेंगे। रेस्टोरेंट एवं खाने की दुकानों का संचालन आगंतुकों के बैठने की कुल क्षमता के अधिकतम 50 प्रतिशत उपयोग के साथ अनुमान्य होगा। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि जो विवाह समारोह है उसमें 50 व्यक्तियों की उपस्थिति के साथ ही आयोजित किए जा सकते हैं, किंतु इसमें डीजे एवं बारात जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। विवाह की पूर्व सूचना स्थानीय थाने के थाने को कम से कम तीन दिन पूर्व देनी होगी। अंतिम संस्कार या श्राद्ध में श्राद्ध कार्यक्रम के लिए भी 50 व्यक्तियों की अधिसीमा रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि जो नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार में रात्रि 10 बजे से प्रातः 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया गया है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो नई गाइडलाइंस जारी की गई है बिहार में कि कौन सी चीज़ खुली रहेंगी, कौन सी चीज़ बंद रहेंगी। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एवं अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।